Hello, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं चंद्रिका प्रसाद। इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे दोस्तों यूपी TGT Social Science के लिए political science का प्रैक्टिस सेट। इस प्रैक्टिस सेट में कुल बासठ क्वेश्चन शामिल हैं। यह practice set UP TGT social science 2021 के प्रश्न पत्र की तरह है। इसके प्रश्नों की प्रकृति 2021 में पूछे गए प्रश्नों की प्रकृति पर आधारित है। इसके सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। यह वीडियो आपकी तैयारी में और आपकी सफलता में सहायक सिद्ध होगी। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। इस प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन किस प्रकार आरंभ किया था। ऑप्शन में दिया है विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करके, नमक कानून तोड़कर, कर चुकाने से मना करके या राष्ट्रीय शालाएं खोलकर। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों, नमक कानून तोड़कर। महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में नमक कानून तोड़कर आरंभ किया था। गांधी जी ने 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से दांडी के लिए प्रस्थान किया था। 240 किलोमीटर दूर चल करके 24 दिनों के बाद वे 6 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचे और वहां पर एक मुट्ठी नमक उठाकर नमक कानून तोड़ा और इस प्रकार सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ हुआ। तो आप इसे याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक व्यक्ति से उसकी क्षमताओं के अनुसार, प्रत्येक व्यक्ति को उसकी आवश्यकताओं के अनुसार, यह कथन कार्ल मार्क्स की किस पुस्तक में है? ऑप्शन में दिया है the poverty of philosophy, the communist manifesto, Das Kapital और critique of the Gotha programme. तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही है दोस्तों, the critique of Gotha programme. Critique of the Gotha programme पुस्तक में मार्क्स ने पूंजीवादी समाज के लिए समाजवादी समाज की रूपरेखा खींची है तथा यह बताया है कि साम्यवादी समाज में आवश्यकताओं के आधार पर वापसी होती है तथा समाजवादी समाज योग्यताओं व कार्यों के अनुरूप पाते हैं। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे द्वंद्वात्मक विचारवाद की कार्यप्रणाली के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? ऑप्शन में दिया है John Stuart Mill, G W F Hegel, Karl Marx और एंटोनियो ग्रामसी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? द्वंद्वात्मक विचारधारा सबसे पहले किसने लाया था? हीगल ने। G W F Hegel option number B इसका सही उत्तर है।
हीगल को द्वंद्वात्मक विचारवाद की कार्यप्रणाली के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। हीगल ने सृष्टि के विकास का मूल आधार चेतना या विचार को माना है। हीगल के अनुसार राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है। तो द्वंद्वात्मक विचारवाद की कार्यप्रणाली के लिए हीगल को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, लेनिन के अनुसार साम्राज्यवाद क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, पूंजीवाद का उच्चतम अवस्था, पूंजीवाद की उच्चतम अवस्था। लेनिन ने कहा है कि साम्राज्यवाद पूंजीवाद की उच्चतम अवस्था है। कथन भी पूछता है तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें दिया है पहला खुदीराम बोस, जॉर्ज किंगफोर्ड, तो यह सुमेलित है, खुदीराम बोस ने इनके ऊपर बम फेंका था। फिर अगला है बारिंद्र कुमार घोष, डाका षड्यंत्र केस, तो यह सुमेलित नहीं है। खुदीराम बोस किस मामले से संबंधित थे? अलीपुर बम षड्यंत्र केस से संबंधित थे खुदीराम बोस। फिर अगला है लाला हरदयाल, युगांतर सर्कुलर, यह भी सुमेलित है। फिर अगला है Taranath Das, Hindustan association of America, तो यह भी सुमेलित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। बारिंद्र कुमार घोष अलीपुर षड्यंत्र केस से संबंधित थे। अलीपुर षड्यंत्र केस में इनको फांसी की सजा सुनाई गई थी। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने साप्ताहिक पत्रिका कर्मयोगी और धर्म का आरंभ किया था? ऑप्शन में दिया है महात्मा गांधी, अरबिंदो, रानाडे और तिलक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों, अरबिंदो। श्री अरबिंदो, जिनका जीवन काल 1872 से 1950 तक था, इन्होंने साप्ताहिक पत्रिका कर्मयोगी और धर्म का आरंभ किया था। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, यमियन राय का समेकित वैज्ञानिक मानववाद अन्य किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन में दिया है रूढ़िवादी मार्क्सवादी, नव मानववाद, वैज्ञानिक समाजवाद या मार्क्सवाद। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों, नव मानववाद। यमियन राय नव मानववाद से संबंधित है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कांग्रेस ने अपने पूर्ण स्वराज्य के उद्देश्य को किस वर्ष निर्धारित किया था? पूर्ण स्वराज का उद्देश्य कब निर्धारित किया था? उन्नीस सौ उनतीस में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, वहीं पर कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का उद्देश्य निर्धारित किया था। लाहौर में हुए कांग्रेस के अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, कौन भारतीय संघवाद का एक धारित किया हुआ फेडरेशन के रूप में उल्लेख करते हैं, ना कि एक साथ आने वाले फेडरेशन के रूप में? ऑप्शन में दिया है P Bardhan, R L Watts, Douglas Varney और डी डी बसु। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है, पी वर्धन। प्रणब वर्धन भारतीय संघवाद का एक धारित किया हुआ फेडरेशन के रूप में उल्लेख करते हैं, ना कि एक साथ आने वाले फेडरेशन के रूप में। The political economy of development in India उन्नीस सौ चौरासी इनकी पुस्तक है, इसी में इन्होंने ऐसा कहा था, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, भारतीय संघ में एक नया राज्य सम्मिलित किया जाना हो तो संविधान की किस अनुसूची के अंतर्गत संशोधन आवश्यक है? अनुसूची ऑप्शन में दिया है प्रथम अनुसूची, द्वितीय अनुसूची, तृतीय अनुसूची या नौवीं अनुसूची। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? भारतीय संघ में अगर एक नया राज्य शामिल किया जाना हो तो किस अनुसूची में संशोधन होगा? पहली अनुसूची में होगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है, प्रथम अनुसूची। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल नहीं होना चाहिए। कितना नहीं होना चाहिए? छः माह से ज़्यादा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है, छः माह। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल छः माह से अधिक नहीं होना चाहिए, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय पर विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार आता है। यह है अनुच्छेद दो सौ उनचास। अनुच्छेद दो सौ उनचास दोस्तों संसद को राज्य सूची के किसी विषय पर विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है, आप इसे याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उच्चतम न्यायालय की किस अधिकारिता के अंतर्गत केंद्र तथा राज्यों के मध्य विवादों पर विचार किया जाता है? क्या है? प्रारंभिक क्षेत्राधिकार होता है। केंद्र और राज्यों के मध्य विवाद सर्वोच्च न्यायालय का प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस एक सिद्धांतवादी ने कहा था कि मैं समस्त मानव जात की एक सामान्य प्रवृत्ति, एक के बाद दूसरी शक्ति प्राप्त करने की शाश्वत तथा अनवरत अभिलाषा को प्रस्तुत करता हूँ, जो केवल मृत्यु के साथ ही समाप्त होगी? ऑप्शन में दिया है हाब्स, अरस्तु, रूसो और गिल। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है, हाब्स। ऐसा हाब्स ने माना था दोस्तों, यह कथन हाब्स का है।
फिर अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य की घोषणा अपने उद्देश्य के रूप में कब किया था? तो उन्नीस सौ उनतीस में किया था। ऑप्शन नंबर बीस का सही है। लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य रखा था कांग्रेस ने। फिर अगला क्वेश्चन है, मार्क्स के दास कैपिटल के विषय में किसने कहा था कि यह अप्रासंगिक पुस्तक है जो मेरे विचार में न केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से दोषपूर्ण है अपितु आधुनिक विश्व के लिए रुचिकर अथवा प्रयोग के योग्य नहीं है। ऑप्शन में दिया है Lord Keynes, Lord Acton, R Tucker और जी सार्टोरी। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है R Tucker. Option number C इसका सही उत्तर है R Tucker. R Tucker Karl Marx के आलोचक थे, आप इसे याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हम बेंथम से लेकर आज तक होने वाले ऐसे किसी वैधानिक सुधार को नहीं जानते जिस पर उसका यानी कि बेंथम का प्रभाव ना पड़ा हो। यह कथन किसका है? ऑप्शन में दिया है लॉक, कीन्स, हेनरी मैन और एक्टन। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है दोस्तों, हेनरी मैन। यह कथन हेनरी मैन का है कि हम बेंथम से लेकर आज तक होने वाले ऐसे किसी वैधानिक सुधार को नहीं जानते जिस पर उसका प्रभाव ना पड़ा हो। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक अभिकथन ए है और दूसरा कारण आर है। कथनों को पढ़िए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। अभिकथन ए है कि मार्क्स एक दार्शनिक था। बात तो सही है, दार्शनिक तो था ही। कार्ल मार्क्स जर्मनी का एक वैज्ञानिक समाजवादी दार्शनिक था। फिर कारण आर है कि मार्क्स का इतिहास की प्रक्रियाओं से कोई सरोकार नहीं था। क्यों नहीं था? इतिहास की आर्थिक व्याख्या किसने की है? मार्क्स ने। तो आर गलत है, ये सही है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा दोस्तों। ये सत्य है परंतु आर असत्य है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से इंग्लैंड में गांधी जी की किस उदारवादी नेता से भेंट हुई थी? ऑप्शन में दिया है फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले और रास बिहारी बोस। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है दोस्तों, गोपाल कृष्ण गोखले। इंग्लैंड में गांधी जी की गोपाल कृष्ण गोखले से मुलाकात हुई थी। यह एक राष्ट्रवादी और उदारवादी नेता थे, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, मार्क्स निम्नलिखित में से किसको नहीं मानते हैं? ऑप्शन में दिया है पहला, वस्तु सक्रिय और गतिशील होती है। दूसरा है मानव चेतना सामाजिक अस्तित्व का निर्धारण करते हैं। तीसरा है विचार भौतिक शक्तियों की अन्योन्य क्रिया का प्रतिबिंब होते हैं। और चौथा है आधार और अधिरचना का निर्धारण करते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों। मानव चेतना सामाजिक अस्तित्व का निर्धारण करते हैं, यह कथन है हीगल का। और कार्ल मार्क्स ने कहा है कि आर्थिक तत्व सामाजिक अस्तित्व का निर्धारण करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। फिर अगला क्वेश्चन है, अंतर्विरोधी का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? अंतर्विरोधी का सिद्धांत ऑप्शन में दिया है माओ, मिल, मार्क्स और लॉक। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है दोस्तों, माओ। माओ से तुंग ने अंतर्विरोध का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। अंतर्विरोध का सिद्धांत क्या है? देखिए, मार्क्स के अनुसार अंतर्विरोध एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। एक अंतर्विरोध की समाप्ति के बाद दूसरा अंतर्विरोध पैदा हो जाता है। इस अंतर्विरोध से निपटने के लिए राज्य को अधिकतम शक्ति धारण करना चाहिए, क्योंकि यह एक शाश्वत चलने वाली प्रक्रिया है। अंतर्विरोध चलता रहता है, सामाजिक परिवर्तन होते रहते हैं। तो यह है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, रूसो के सामान्य संकल्प और ऑस्टिन के निश्चित संप्रभु शक्ति के सिद्धांतों में किसके द्वारा सामंजस्य स्थापित किया गया है? ऑप्शन में दिया है बेंथम, ग्रीन, मिल और मार्क्स। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही है दोस्तों, ग्रीन। टी एच ग्रीन के द्वारा रूसो के सामान्य संकल्प और ऑस्टिन के निश्चित संप्रभु शक्ति के सिद्धांत में सामंजस्य स्थापित किया गया है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसका विचार है कि कला, धर्म और दर्शन केवल रूप में भिन्न है, इनका ध्येय समान है? ऑप्शन में दिया है जॉर्ज लुकास, सात्रे, हीगल और एरिल ओलिन राइट। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है दोस्तों। कला, धर्म और दर्शन केवल रूप में भिन्न होते हैं, इनका ध्येय समान होता है, ऐसा हीगल का मानना है। हीगल को दोस्तों दार्शनिकों का दार्शनिक माना जाता है। ये एक आदर्शवादी विचारक थे। इनका विचार था कि कला, धर्म और दर्शन केवल रूप में ही भिन्न होते हैं, इनका ध्येय समान होता है। हीगल को एक प्रमुख आदर्शवादी विचारक के रूप में माना जाता है। राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है, हीगल की Hegel का महत्वपूर्ण कोटेशन है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला है, निम्नलिखित में से कौन मार्क्सवाद को राजनीतिक सिद्धांत के बजाय एक विचारधारा मानता है? ऑप्शन में दिया है Zermelo, David Held, R H Dahl और जी एच सेबाइन। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है दोस्तों, जर्मिनो। जर्मिनो जो है मार्क्सवादी विचारधारा को राजनीतिक सिद्धांत ना मानकर केवल एक विचारधारा ही मानते हैं, तो आप इसे याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस फ्रांसीसी राजनीतिक चिंतक ने संप्रभुता को रिपब्लिक का पूर्ण एवं निरंतर शक्ति की भांति परिभाषित किया है? ऑप्शन में दिया है रूसो, बोदा, वाल्टेयर और हॉब्स। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों, बोदा। बोदा ने राज्य को ही रिपब्लिक कहा है। रिपब्लिक यानी कि राज्य का पूर्ण और निरंतर शक्ति संप्रभुता होती है, ऐसा मानना है बोदा का। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वितरणात्मक न्याय का अग्रज प्रतिपादित किया था, किसने किया था? इनमें से बताना है। ऑप्शन में दिया है प्लेटो, अरस्तु, एक्टन और मार्क्स। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है दोस्तों, मार्क्स। कार्ल मार्क्स ने वितरणात्मक न्याय का अग्रज प्रतिपादित किया था। फिर अगला है गांधी जी की राष्ट्रीय आंदोलन में सबसे बड़ी then. ऑप्शन में दिया है साध्य साधन की पवित्रता, पंचशील, लोकतंत्री समाजवाद और मजदूर आंदोलन। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है दोस्तों। साध्य और साधन की पवित्रता गांधी जी की भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में सबसे बड़ी then थी, आप इसे याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा आज़ाद हिंद फौज का गठन कहाँ पर किया गया था? ऑप्शन में दिया है रंगून में, अमेरिका में, पेकिंग में या सिंगापुर में। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है दोस्तों। 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मार्क्स के अनुसार वर्ग से अभिप्राय लोगों के कैसे समूह से है? कैसे है? जिनका आर्थिक व्यवस्था में एक सा स्थान हो। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। जिनका आर्थिक व्यवस्था में एक जैसा स्थान हो उन लोगों को एक वर्ग में रखा जाएगा, ऐसा मानना है कार्ल मार्क्स का। उसी को इन्होंने वर्ग माना है, तो आप इसे याद रखेंगे। फिर अगला है, निम्नलिखित विद्वानों के मध्य किसे वितरणात्मक न्याय की सामुदायिक आलोचना के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? ऑप्शन में दिया है John Rawls, John Locke, Derek Parfit और माइकल सैंडल। तो इसका सही उत्तर क्या है? माइकल सैंडल इसका सही उत्तर है दोस्तों।
माइकल सैंडल ने वितरणात्मक न्याय की सामुदायिक आलोचना की है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला है, भारत की संविधान निर्मात्री सभा का कानूनी सलाहकार कौन था? कानूनी सलाहकार तो यह थे B N Rao. B N Rao दोस्तों भारतीय संविधान निर्मात्री सभा के, संविधान सभा के कानूनी सलाहकार थे, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला है, निम्न में से प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का एक लक्षण कौन नहीं है? इनमें से ऑप्शन में दिया है लोकसभाएं, जनमत संग्रह, आरंभक और आनुपातिक प्रतिनिधित्व है। तो इसका सही उत्तर क्या है? आनुपातिक प्रतिनिधित्व नहीं होता है प्रत्यक्ष प्रजातंत्र में, प्रत्यक्ष लोकतंत्र में आनुपातिक प्रतिनिधित्व नहीं होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, थॉमस मूर, फूरियन और रॉबर्ट ओवन को किस विचारधारा से जोड़ा जाता है? ऑप्शन में दिया है राज्यहीन समाजवाद से, स्वप्निल समाजवाद से, फेबियन समाजवाद से या हिंसक समाजवाद से। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? आप लोग कमेंट करके इसका उत्तर बताइए। फिर अगला क्वेश्चन है, उदारवाद किसका हित चाहता है? ऑप्शन में दिया है अभिजात्य वर्ग का, धनवानों का, निर्धनों का या सबका। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? उदारवाद किसका हित चाहता है? उदारवाद जो दोस्तों धनवानों का हित चाहता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। उदारवाद दोस्तों राजनीति विज्ञान की पहली विचारधारा मानी जाती है। जॉन लॉक को उदारवाद का जनक माना जाता है। उदारवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसके चिंतन का केंद्र बिंदु धनवान व्यक्ति हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आंदोलन शांति आंदोलन कहलाता है? शांति आंदोलन। ऑप्शन में दिया है किसान आंदोलन, कामगार आंदोलन, नव सामाजिक आंदोलन या उपनिवेश विरोधी आंदोलन। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है दोस्तों, नव सामाजिक आंदोलन। नव सामाजिक आंदोलन को शांति आंदोलन भी कहा जाता है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कानून उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश है। कानून की यह परिभाषा निम्नलिखित में से किसने दी है? ऑप्शन में दिया है ऑस्टिन, कांट, विल्सन और मार्क्स। तो इसका सही उत्तर क्या है? कानून यानी कि लॉ उच्चतर के द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश है, ऐसा मानना है ऑस्टिन का। ऑप्शन नंबर पहला इसका सही उत्तर है दोस्तों।
फिर अगला है, मनुस्मृति के अंतर्गत कितने अध्याय हैं? ऑप्शन में दिया है दस, ग्यारह, बारह और इक्कीस। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों बारह। मनुस्मृति के अंतर्गत बारह अध्याय हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा पहलू गांधी के स्वदेशी के दायरे में नहीं आता है? ऑप्शन में दिया है आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक या ये सभी। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है दोस्तों, धार्मिक। धार्मिक पहलू गांधी जी के स्वदेशी के दायरे में नहीं आता है। गांधी जी धर्म और राजनीति में परस्पर संबंध तो मानते हैं, लेकिन स्वदेशी विचार मूलतः उनके आर्थिक और राजनीतिक पहलू को धारण करता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य की उत्पत्ति के सावयवी सिद्धांत से किसका नाम संबद्ध है? सावयवी सिद्धांत से किसका नाम संबद्ध है? ऑप्शन में दिया है हाब्स, मैकियावेली, लॉक और हर्बर्ट स्पेंसर। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है दोस्तों, हर्बर्ट स्पेंसर। हर्बर्ट स्पेंसर का नाम राज्य की उत्पत्ति के सावयवी सिद्धांत, आंगिक सिद्धांत से संबद्ध है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस एक अधिकार को डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा संविधान की आत्मा कहा गया है? तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा गया है अनुच्छेद बत्तीस में जो निहित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। अनुच्छेद बत्तीस में यह निहित है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, यह किसने कहा कि युद्ध और तूफान पढ़ने हेतु सर्वोत्तम होते हैं, परंतु सहन करने के प्रति शांति और स्थिरता ही श्रेष्ठतर है? ऑप्शन में दिया है एडमंड बर्क, बेंथम, महात्मा गांधी और ग्रामसी। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों, बेंथम। युद्ध और तूफान पढ़ने हेतु सर्वोत्तम होते हैं, परंतु सहन करने के प्रति शांति और स्थिरता ही श्रेष्ठतर होती है, यह कथन है बेंथम का। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने कहा उन कानूनों का पालन करना जिन्हें हम स्वयं अपने लिए निर्धारित करते हैं वही स्वतंत्रता है? ऑप्शन में दिया है रूसो, Laski, Green और स्पेंसर। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही उत्तर है दोस्तों, रूसो। रूसो ने कहा है कि जो कानून हम स्वयं अपने लिए निर्धारित करते हैं उनका पालन हमें करना चाहिए और इसी में हमारी स्वतंत्रता निहित है, क्योंकि यह कानून सामान्य इच्छा की देन है। अतः सामान्य इच्छा समाज में स्वतंत्रता को स्थापित करती है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसने इस कथन को स्थापित किया कि राज्य को व्यक्तियों के आत्मसम्माननीय कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए? ऑप्शन में दिया है Jean Jacques Rousseau, Immanuel Kant, John Stuart Mill और थॉमस हिल ग्रीन। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही उत्तर है दोस्तों, जॉन स्टुअर्ट मिल। व्यक्तियों के आत्मसम्माननीय कार्यों का मतलब होता है स्व विषयक स्वतंत्रता व्यक्ति को प्राप्त होनी चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला है, निम्नलिखित में से किसे पहले स्वप्नलोकी राजनीतिक विचारक के रूप में जाना जाता है? निम्नलिखित में से किसे पहले स्वप्नलोकी राजनीतिक विचारक के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन में दिया है अरस्तु, लॉक, प्लेटो और जे एस मिल। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही उत्तर है दोस्तों, प्लेटो। प्लेटो को पहला स्वप्नलोकी राजनीतिक विचारक माना जाता है, आप इसे याद रखेंगे। फिर अगला है, रूसो की सामान्य इच्छा का अर्थ है, रूसो की सामान्य इच्छा का अर्थ यह है कि क्या है कि उत्कृष्ट सार्वभौमिक इच्छा किसी व्यक्ति की भी हो सकती है जिसका उद्देश्य समुदाय का सामान्य हित होता है। रूसो की सामान्य इच्छा का अर्थ यह है कि उत्कृष्ट सार्वभौमिक इच्छा किसी व्यक्ति की भी हो सकती है जिसका उद्देश्य व्यक्ति का सामान्य हित हो। यही है रूसो के सामान्य इच्छा का अर्थ। फिर अगला है, यह कथन किसका है कि वास्तविक कानून उसका आदेश है जिसे दूसरों को आदेश देने का अधिकार प्राप्त है। ऑप्शन में दिया है बोदा, रूसो, लॉक और हॉब्स। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है दोस्तों, हॉब्स। हॉब्स का मानना है कि वास्तविक कानून उसका आदेश है जिसे दूसरों को आदेश देने के अधिकार प्राप्त होते हैं। फिर अगला है क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से किसने नागरिक शक्ति की परिभाषा इस प्रकार की है? संपत्ति को विनियमित करने तथा उनके संरक्षण करने तथा ऐसे कानून को लागू करने में समुदाय की शक्ति का उपयोग करने के लिए शक्ति के साथ विधि बनाने का अधिकार डैश डैश ये सभी सार्वजनिक हित के लिए होता है। तो यह कथन है दोस्तों जॉन लॉक का। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है।
संपत्ति के अधिकार का जन्मदाता जॉन लॉक को माना जाता है। जॉन लॉक का कहना है कि व्यक्ति शांति और सद्भावना के साथ रहना चाहता है, जिसके लिए सामाजिक समझौते के माध्यम से राज्य की उत्पत्ति होती है। इसके अंतर्गत लॉक यह कहता है कि संपत्ति को विनियमित कराने तथा उसे संरक्षण करने और ऐसे कानून को लागू करने में समुदाय की शक्ति का उपयोग करने के लिए शक्ति के साथ विधि बनाने का अधिकार व्यक्ति को प्राप्त होना चाहिए। ये सभी सार्वजनिक हित में होता है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके विचारों को उपयोगितावाद के दार्शनिक अतिवाद में शामिल किया गया है? उपयोगितावाद के दार्शनिक अतिवाद में किसके विचारों को शामिल किया गया है? ऑप्शन में दिया है Machiavelli, Thomas Hobbes, John Locke और रूसो। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों, थॉमस हॉब्स। थॉमस हॉब्स के विचारों को उपयोगितावाद के दार्शनिक अतिवाद में शामिल किया गया है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में शोषण के विरुद्ध अधिकार में किसे निहित किया गया है? ऑप्शन में दिया है पहला, मानव व्यापार का निषेध तथा बेगार, दूसरा है खतरनाक व्यवसायों में बाल श्रम का निषेध, तीसरा है उपर्युक्त दोनों और चौथा है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही उत्तर है दोस्तों, दोनों सही है। अनुच्छेद तेईस और चौबीस में शोषण के विरुद्ध अधिकार का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद तेईस में यह है और चौबीस में यह है, आप जानते भी होंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, लोक सेवाओं में न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण सम्मिलित है। किसमें सम्मिलित है? इनमें से बताना है। मौलिक अधिकारों में, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, मौलिक कर्तव्यों में या प्रशासनिक सुधार समिति की संस्तुतियों में। तो इसका सही उत्तर क्या है? न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। ऑप्शन नंबर बी वाला इसका सही है। न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण भारतीय संविधान के पचासवें अनुच्छेद में वर्णित किया गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सोलह के किस खंड के अंतर्गत पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन में दिया है खंड पहला, खंड दूसरा, खंड तीसरा और खंड चौथा। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी वाला इसका सही उत्तर है दोस्तों, खंड चौथा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद सोलह चार में पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। फिर अगला है, संविधान के अंतर्गत मूल कर्तव्यों का संरक्षक कौन है? ऑप्शन में दिया है संसद, राष्ट्रपति, न्यायपालिका और मंत्रिमंडल। तो आप जानते ही होंगे, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है, न्यायपालिका। संविधान के अंतर्गत न्यायपालिका को व्यक्ति के मूल अधिकारों का संरक्षक कहा गया है।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान में निम्नांकित में से कौन सा मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है? ऑप्शन में दिया है पहला, धर्म, प्रजाति, जाति, लिंग और जन्मस्थान के आधार पर विभेद से सुरक्षा, यही प्राप्त है। ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षा के अधिकार को, शिक्षा के अधिकार को जीवन के अधिकार के अंतर्गत भारतीय उच्चतम न्यायालय ने निम्न में से किस वाद में सम्मिलित किया गया था? तो यह किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ बानवे में मोहिनी जैन बनाम कर्नाटक राज्य में मामला में। ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही है। फिर अगला है, भारत का संविधान निर्मित हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को दोस्तों भारत का संविधान पूर्ण रूप से निर्मित हो गया था, आप जानते भी होंगे। फिर अगला है, भारतीय संविधान के लागू होने की तिथि क्या है? ऑप्शन में दिया है पहला 26 जनवरी 1950, यही इसका सही उत्तर है दोस्तों। 26 जनवरी सन 1950 को भारतीय संविधान लागू किया गया था। फिर अगला है, भारत का संविधान बनने में कितना समय लगा था? तो भारत का संविधान बनने में दोस्तों दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन लगा था। दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन में भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ था। फिर अगला क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष यानी कि स्पीकर के पद के संदर्भ में दिए गए कथनों में से कौन सा सही है? तो इनमें से सही है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। यदि वह त्यागपत्र देना चाहे तो उसे अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को संबोधित करना होगा। यही इसका सही उत्तर है और आप जानते भी होंगे। अध्यक्ष उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष अध्यक्ष को अपना त्यागपत्र देते हैं। फिर अगला है, भारत में कॉलेजियम प्रणाली किससे संबंधित है? तो कॉलेजियम प्रणाली संबंधित है दोस्तों न्यायपालिका से, न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही है। कॉलेजियम प्रणाली में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के चार वरिष्ठ जजों का एक पैनल जजों की नियुक्ति और उनके तबादले के लिए सिफारिश करता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। कॉलेजियम प्रणाली न्यायपालिका से संबंधित है। फिर अगला है, संसद में पार्टी व्हिप के ऑफिस का कहाँ से अपना जीवन बल प्राप्त करता है? ऑप्शन में दिया है भारत का संविधान, संसदीय समितियां, सभा के नियम और सम्मेलन। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है दोस्तों, सम्मेलन। संसद में सांसदों को अपने शीर्ष नेताओं की आज्ञा का पालन करना पड़ता है। वे शीर्ष नेताओं के आज्ञा की अवहेलना नहीं कर सकते हैं, इसी को सम्मेलन कहा गया है।
फिर अगला है, निम्नलिखित में से किस आयोग ने भारत में केंद्र राज्य संबंधों का अध्ययन किया था? ऑप्शन में दिया है ठक्कर आयोग, शाह आयोग, मंडल आयोग और सरकारिया आयोग। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है दोस्तों, सरकारिया आयोग। सरकारिया आयोग दोस्तों केंद्र और राज्यों के संबंधों से संबंधित है। सरकारिया आयोग का गठन दोस्तों उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था। इसके अध्यक्ष सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश रणजीत सिंह सरकारिया थे। सरकारिया आयोग का कार्य केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित शक्ति संतुलन पर अपनी संस्तुति देना था। इसने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ अट्ठासी में सौंपी थी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही है, सरकारिया आयोग भारत में केंद्र राज्य संबंधों के अध्ययन से संबंधित है, अध्ययन किया था इसने। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बासठ है, अंतिम क्वेश्चन है ये। एन इंडियन पिलग्रिम एक आत्मकथा है जो संबंधित है, किससे संबंधित है इनमें से बताना है। ऑप्शन में दिया है जयप्रकाश नारायण से, महात्मा गांधी से, सुभाष चंद्र बोस से या के आर नारायणन से। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है दोस्तों, सुभाष चंद्र बोस से। एन इंडियन पिलग्रिम दोस्तों सुभाष चंद्र बोस की आत्मकथा है जिसका प्रकाशन लंदन में हुआ था। इस पुस्तक का प्रकाशन उन्नीस सौ अड़तालीस में नेताजी पब्लिशिंग सोसाइटी के द्वारा किया गया था। तो आप इसको याद रखेंगे। इसी क्वेश्चन के साथ दोस्तों हमारी यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।